Hello students of seventh standard, history का lesson nine the Maratha war of independence अब हम देख रहे हैं। बिफोर स्टार्टिंग it मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि यदि आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए हम लेसन देखते हैं। After the death of Chhatrapati Shivaji Maharaj, the Marathas fought with great valour with the Mughals under the leadership of Chhatrapati Sambhaji Maharaj, Chhatrapati Rajaram Maharaj and Maharani Tarabai to protect the Swaraj. अब छत्रपति शिवाजी महाराज की डेथ के बाद में मराठास ने लड़ाई की किससे? कि मुगल्स लोगों से। किसकी लीडरशिप में? छत्रपति संभाजी महाराज, छत्रपति राजाराम महाराज और महारानी ताराबाई, इन सब के लीडरशिप में उन्होंने स्वराज के लिए फाइट किया। This long war that lasted for 27 years is called the Maratha War of Independence. तो करीब 27 सालों तक यह लड़ाई चलती रही और इसके साथ ही इसको, इस वॉर को मराठा वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहा जाता है। In 1682 CE Emperor Aurangzeb himself led the invasion of South. अब 1682 में जो एम्परर बना था औरंगजेब, उसने खुद से साउथ को जीतने का निश्चय किया। Even then despite enormous difficulties the Marathas emerged victorious in the struggle. और बहुत सारी डिफ़िकल्टीज, कठिनाइयों के बाद भी मराठा जो थे वह इस स्ट्रगल में विक्ट-, विक्ट्री उन्होंने हासिल की, मतलब जीत हासिल की। This war is an exciting and glorious period in the history of India. और यह जो युद्ध हुआ, यह जो वॉर हुआ, वह बहुत ही ग्लोरियस पीरियड माना जाता है इंडियन हिस्ट्री में। In this chapter we shall learn about this war of independence. और इसी वॉर जो है, युद्ध है जो इंडिपेंडेंस का, उसे हम इस लेसन में देखेंगे। सो, यहाँ पर हम देखें तो छत्रपति संभाजी महाराज जो थे उस समय थे, तो उनके बारे में हम देखेंगे। Chhatrapati Sambhaji Maharaj was the eldest son of Chhatrapati Shivaji Maharaj. Sambhaji Maharaj जो थे छत्रपति शिवाजी महाराज के बड़े बेटे थे। He was born on fourteen May 1657 on the Purandar fort. उनका जन्म 14 मई 1657 में पुरंदर फोर्ट में हुआ था, पुरंदर किला जो था उसमें हुआ था। After Shivaji Maharaj he became the Chhatrapati. और शिवाजी महाराज के बाद उनका ये बड़ा बेटे जो थे वह छत्रपति बने। At this time the Marathas were battling against the Mughals. और इस समय जो मराठा थे उनका युद्ध मुगल्स के अगेंस्ट में चल रहा था। During the same period Emperor Aurangzeb son Shahzada Akbar rebelled against his father. और ऐसे समय में जब यह युद्ध चल रहा था उसी समय औरंगजेब का जो बेटा था शाहजादा अकबर, उसने अपने ही पिता के विरुद्ध में आंदोलन किया, रिबेल किया, विद्रोह किया। The emperor crushed his rebellion. Emperor ने उस अपने जो भी विरोधी थे उनको हराने की या फिर उनको क्रश करने की कोशिश की। Then Akbar came to the Deccan to take shelter with Sambhaji Maharaj. और ऐसे समय में जो अकबर, शाहजादा अकबर होता है, वो कहाँ पर आता है? डेक्कन में, दक्षिण में संभाजी महाराज के शेल्टर में, उनके पनाह में आ जाता है, उनके पास आ जाता है। Then the emperor himself descended on the south in 1682 to vanquish Akbar. और उसके बाद एम्परर खुद से जो है वहाँ पे आते हैं और उन्होंने क्या किया, he had with him a large army and powerful artillery, और ख़ुद से वहाँ पे युद्ध करने आते हैं औरंगजेब, और then वहाँ पे उनका युद्ध होता है। Then the emperor himself descended on south in 1682 uh, to vanquish Akbar, and he had with him a huge army and powerful artillery. He asked the Siddhi of Janjira to undertake an expedition against the Marathas. तो वह वहाँ पर आकर और जो सिद्धि था जंजीरा का, उसे भी अपने इस एक्सपीडिशन में, अपने इस आंदोलन में शामिल करता है। और he also won over the Portuguese to his side, और उसके साथ ही पोर्तुगीज़ जो थे उन्हें भी अपने साइड में मिला लेता है। Consequently Sambhaji Maharaj had to face many adversaries at one and the same time. और ऐसे समय में इतने सारे विरोधी जो संभाजी महाराज के सामने खड़े थे, उसमें पोर्तुगीज़ थे, जंजीरे का सिद्धि था और औरंगजेब, इन सब का उन्हें वह सामना करते हैं। The reign of Sambhaji Maharaj marks the first chapter of Maratha War of Independence after Shivaji Maharaj. और शिवाजी महाराज के बाद ये पहला ऐसा युद्ध होता है, फर्स्ट ऐसा चैप्टर होता है मराठा वार का जो इंडिपेंडेंस के लिए लड़ा जाता है। Shivaji Maharaj had given him excellent education in civil administration and military campaigns. Sambhaji Maharaj had begun to take interest in the administration of the state and the command of the army from the age of 14 years. तो शिवाजी महाराज ने बहुत अच्छी एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में और मिलिट्री के बारे में संभाजी महाराज को दिया हुआ था। और 14 इयर्स से ही उन्होंने अपना यह सो जो था कमांड था आर्मी में वह शुरू कर दिया था। While he was still a prince, he had led attacks on many territories of Mughals and the Adil Shah. जब वह प्रिंस थे तभी उन्होंने बहुत सारी जो टेरिटरीज थे, बहुत सारे जो क्षेत्र थे मुगल्स के और आदिल शाह के, उन पर हमला किया हुआ था। Then French traveller Abbe Carré says about his battle skill, even though the prince is young, he is courageous and brave like his father was famous for. तो अबे कैरी नाम के फ्रेंच ट्रैवलर ने लिखा हुआ है आ, किसके बारे में, कि संभाजी महाराज के बैटल स्किल के बारे में, यानी उनकी युद्ध कला के बारे में लिखा है कि वह जब प्रिंस थे तभी बहुत साहसी थे, बहुत ब्रेव थे और बहुत शूरवीर थे, करेजियस थे, जैसे कि उनके फादर फेमस थे। When Sambhaji Maharaj became Chhatrapati, the war with the Mughals became fiercer.
Aurangzeb wanted to occupy regions from Kabul to Kanyakumari and create a grand unified Mughal empire. तो संभाजी महाराज छत्रपति बने तो उस समय मुगल्स जो थे वो बहुत युद्ध मतलब हमेशा आक्रामक रहते थे। औरंगज़ेब को चाहिए था कि वह पूरा रीजन्स काबुल से लेकर कन्याकुमारी तक पूरा खुद में मिलाना चाहता था मुगल एम्पायर में। His dream was to destroy the Maratha state completely using his military and financial prowess. तो प्राउस तो वो क्या करना चाहता था कि इवन मराठास को भी पूरी तरह से, मराठा राज को भी पूरी तरह से ख़त्म करके अपने में मिलाना चाहता था, उनका फाइनेंशियली, उनकी मिलिट्री सारी कुछ ख़त्म करना चाहता था। But Sambhaji Maharaj shattered his dreams with his bravery and military skills. लेकिन संभाजी महाराज ने उन, उसका जो स्वप्न था औरंगजेब का उसे चूर चूर कर दिया था। Troops of Maratha army attacked many of the Mughal territories. तो मराठा आर्मीज़ ने बहुत मुगल टेरिटरीज पर बहुत सारे आक्रमण किए थे। Though the emperor's general tried very hard for a long time, they couldn't win the Maratha fort of Ramshej near Nashik. तो बहुत मुगल एम्परर्स या मुगल आर्मी ने बहुत ट्राई किया कि मराठा फोर्ट्स को जीता जाए, जो कि नासिक के पास है रामसेज करके, उस फोर्ट को जीतना चाहते थे लेकिन वो जीत नहीं सके। The Sambhaji Maharaj valour brought Aurangzeb to his knees. Once he removed his turban in frustration and threw it on the floor. He made a vow uh, that until he had vanquished Sambhaji, he would not wear his turban. Sambhaji Maharaj had rendered Aurangzeb helpless to this extent. हर समय संभाजी महाराज औरंगजेब को हरा दिया करते थे, तो ऐसे समय में औरंगजेब बहुत चिढ़ जाता था। इवन उसने अपना जो टर्बन था, फेटा था, वो भी फ्लोर पर पटक दिया और कहा कि जब तक मैं उन्हें संभाजी को महाराज को हरा नहीं दूंगा तब तक मैं ये टर्बन या अपना फेटा नहीं पहनूंगा। सो इस तरह से औरंगजेब चिढ़ जा चिढ़ गया। Aurangzeb thought that once the Maratha forts were captured, their rule too would come to an end. Their rule too would come to an end, and so he put a siege around Ramshej fort near Nashik. Aurangzeb's army was huge, the Maratha army was small, but they fought with perseverance. The siege continued for the next five years, and this bravery of a handful Maratha soldiers was unparalleled. This resistance offered by the Marathas made Aurangzeb realize the difficulty of fighting with them. तो ऐसे समय में औरंगजेब में do you know में हमें बताया गया कि औरंगजेब को उस किले को जीतना था क्योंकि वह पूरी तरह से मराठा राज ख़त्म करना चाहता था। तो उसने जो रामसेज फोर्ट था उसके आसपास घेरा बना लिया और औरंगजेब की आर्मी बहुत थी और हमारी मराठा आर्मी जो थी बहुत स्मॉल थी, लेकिन फिर भी पाँच साल तक यह युद्ध चला, मतलब मराठा ने हार नहीं मानी। कैंपेन अगेंस्ट द सिद्दी, अभी सिद्दी के अगेंस्ट में क्या कैंपेन हुआ? The Siddi of Janjira used to harass the people in Maratha territory. He used to raid, burn and loot the Maratha territory and commit atrocities.
Sabhasad has uh, described him as a rat in the house. Sambhaji Maharaj started a campaign against him in 1682. His army laid a siege to Siddhi's Dandarajpuri fort and battled the fort of Janjira with the artillery. But at the same time, the Mughal army invaded Swaraj. Sambhaji Maharaj had to abandon the Janjira campaign and turn back. अब जब देखा कि सिद्धि जो जंजीरा का था वो हमेशा लोगों को बहुत सताता था। मराठा जो टेरिटरी थी, मराठा के क्षेत्र थे, उनमें हमेशा वह बहुत उन्हें उन लोगों को उत्पात मचाता रहता था, वहाँ के लोगों को तंग करता था और वो हमेशा लूट करता था, लूटता था, कहीं उनके टेरिटरीज़ में आग लगा देते थे, वहाँ उनके जो सिद्धि के सैनिक थे, इस तरह से बहुत तंग किया करते थे। ऐसा लगता था जैसे कि एक रैट घर में घुस गया हो। तो संभाजी महाराज ने उसके विरुद्ध में एक जो कैंपेन चलाया, लेकिन जैसे ही वो वहाँ पर उससे लड़ने के लिए पहुँचे, यहाँ पे मुग़ल आर्मी ने स्वराज पर हमला बोल दिया। तो संभाजी महाराज को यह जो मुहिम थी आधे में ही छोड़कर वापस स्वराज के लिए वो टर्न बैक हो गए। तो अभी हम देखेंगे कि किस तरह से आगे कैंपेन अगेंस्ट द पोर्तुगीज़ भी उन्हें करना पड़ा। क्या हुआ देखिए, the campaign against the Portuguese. The Portuguese of Goa join hands with the emperor against Sambhaji Maharaj. जब उस समय तक पोर्तुगीज़ गोवा में आ चुके थे तो उन्होंने जो एम्परर था उससे हाथ मिला लिया, जो मुग़ल एम्परर था। So Sambhaji Maharaj decided to teach a lesson to Portuguese. अब संभाजी महाराज ने डिसाइड किया कि पोर्तुगीज़ को भी अब कुछ आ, सिखाना चाहिए, कुछ तो लेसन हमें सिखाना चाहिए। He attack the Revdanda fort of Portuguese in 1683। तो उनका जो फोर्ट था रेवदंडा नाम का, उस पर 1683 में उन्होंने अटैक किया। किसने? संभाजी महाराज ने। To counter this the Portuguese laid a siege to Ponda fort of the Marathas on the Goa border. और इसको, इसके काउंटर में पोर्तुगीज़ ने क्या किया कि फोंडा फोर्ट जो था मराठा का गोवा बॉर्डर पे, उसके, उस पे आसपास घेरा बनाया। The Marathas broke through the siege and attacked Goa. Marathas ने वो सीज जो था वो तोड़ा और उन्होंने गोवा पर अटैक किया। In this battle Yesaji Kank showed great valour. तो ऐसे समय में जो येसाजी कंक थी, कंक थे, उन्होंने बहुत साहस और शूरवीरता दिखाई। The Portuguese governor got wounded and retreated. Portuguese governor जो था वो बहुत जख्मी हो गया और फिर उसको मतलब रिट्रीट किया गया। Sambhaji Maharaj followed him. The Portuguese were in deep trouble. At this time Sambhaji Maharaj got the news that the Mughals had attacked South Konkan. और इसी समय में संभाजी महाराज को न्यूज़ मिली कि मुगल्स ने साउथ कोंकण पर, दक्षिण कोंकण पर अटैक किया है। Therefore he had to abandon the winning campaign of Goa and return to fight with Mughals. तो देखिए संभाजी महाराज को आधे में ही युद्ध छोड़ छोड़कर इन आने वाले शत्रुओं का सामना करने के लिए लौटना पड़ता था। क्यों? क्योंकि इधर दक्षिणी कोंकण पर मुगल्स ने आक्रमण कर दिया था। जब वो पोर्तुगीज से लड़ रहे थे उसी समय मुगल्स ने मौका देखकर दक्षिण कोंकण पर आक्रमण किया, तो संभाजी महाराज को लौटकर वापस इन लोगों से युद्ध करने के लिए आना पड़ा। अब the end of Adil Shahi and Qutb Shahi. Aurangzeb did not succeed in his campaign against the Marathas, therefore he suspended that campaign. Then he turned towards the kingdoms of Adil Shah and Qutub Shah and conquered them. अब औरंगजेब सक्सेस तो हुआ नहीं मराठास के कैंपेन के लिए, क्योंकि वो निकला था मराठास को जीतने के लिए, लेकिन वह जीत नहीं पाया। तो वह कहाँ मुड़ गया? आदिल शाह और कुतुब शाह के किंगडम की तरफ, और उन, उसने उन लोगों के किंगडम जो थे वो जीत लिए। The wealth and army of both the kingdoms was now acquired by the Mughals and it was made Aurangzeb even stronger. अब जब ये दो राज्य आदिल शाह और कुतुब शाह के राज्य जब इसने औरंगजेब ने जीत लिए तो नेचुरली वो बहुत वेल्दी बन गया और उसकी आर्मी भी बहुत स्ट्रांग हो गई। Then he concentrated all his might on defeating the Marathas. अब उसने अपना कंसंट्रेशन मराठास को जीतने में लगा दिया। He attacked their territory from all sides. ने मराठास टेरिटरी को सभी ओर से आक्रमण करना शुरू किया। The Maratha army general Hambirrao Mohite got killed during during an encounter with the Mughal army. और ऐसे समय में मराठा आर्मी का जो जनरल थे हम्बीर राव मोहिते इस युद्ध में इस इसमें मारे गए। Due to this blow the military strength of Sambhaji Maharaj was weakened. और इसकी वजह से संभाजी महाराज की जो आर्मी थी, मिलिट्री थी, वो वीक हो गई, क्योंकि उनका सेनापति जो था वह मारा गया था। अब एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ संभाजी महाराज कैसा था हम देखेंगे। Even though Sambhaji Maharaj was busy fighting on various battle fronts, he did not ignore his administrative responsibilities. He continued the prompt justice and revenue system which was a characteristic of Chhatrapati Shivaji Maharaj. तो जो दो संभाजी महाराज बहुत बिजी रहते थे हमेशा फाइटिंग में, बैटल्स में, लेकिन उन्होंने हमेशा एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ अच्छी तरह से ध्यान दिया, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरह से निभाया और उन्होंने जो शिवाजी महाराज ने रेवेन्यू सिस्टम जो चलाया था उसको उन्होंने वैसे ही कंटिन्यू रखा। He severely punished the landlords who harassed common people. वो हमेशा ऐसे लोगों को पनिश करते थे जो उन लैंडलॉर्ड्स को पनिश करते थे जो कि साधारण जनता को लूटते थे, तंग करते थे। And who rebelled against the Swaraj, और स्वराज के विरोध में जो भी खड़े होते थे उनसे वो लड़ते थे। He gave administrative powers to Maharani Yesubai. उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन का जो पावर था वो महारानी येसुबाई को दिया था। He gave her her own stamp. He continued the legacy of Shivaji Maharaja's welfare policies. उन्होंने uh, जो स्टैम्प था वह उन uh, महारानी येसुबाई का खुद का ही He gave her her own stamp उनका खुद का जो स्टैम्प था वह एडमिनिस्ट्रेशन के चलाने के लिए उन्होंने उन्हें अनुमति दी और उन्होंने शिवाजी महाराज की जो भी लीगेसी थी, वेलफेयर पॉलिसीज़ थी, उनको कंटिन्यू रखा। Sambhaji Maharaj knew Sanskrit and many other languages well. Sambhaji Maharaj को बहुत संस्कृत के अलावा बहुत सारी लैंग्वेजेस आती थी। He studied many ancient books on policy and wrote their gist in the book called Buddhabhushanam. तो उन्होंने बुद्धभूषणम नाम की बुक लिखी थी जिसमें उन्होंने अपनी सारी पॉलिसीज़ वगैरह लिखी हुई थी। संभा अब do you know में हमें दिखाया गया है, देखिए Sambhaji Maharaj composed Buddhabhushanam in Sanskrit language. Sanskrit language में उन्होंने बुद्धभूषणम नाम की एक लैंग्वेज बुक लिखी थी। The second chapter of this book discuss polity. It includes information about the virtues of a king, prime minister, prince and their education and functions. The advisors to the king, forts and the goods and materials needed on the fort, the army, the duties of a king and espionage, etc. तो uh, उन्होंने जो बुक अपनी लिखी है उसमें सेकंड चैप्टर में उन्होंने बहुत सारी पॉलिसीज़ जो हैं रिगार्डिंग एडमिनिस्ट्रेशन बहुत सारी पॉलिसीज़ बताई हैं कि किस तरह से प्राइम मिनिस्टर होता है, किंग होते हैं और उनकी प्रिंसेस प्रिंस जो हैं, जो भी राजकुमार वगैरह रहेंगे उनका एजुकेशन, उनके फंक्शंस, एडवाइजर्स जो राजा के होते हैं उनके फंक्शंस, उन सारी बातों के बारे में उन्होंने बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। मतलब बहुत अच्छी तरह से उस बुक में जो भी शासन के बारे में, जो भी रूल्स रेगुलेशंस के बारे में है उन्होंने बताया है। Now death of Sambhaji Maharaj. Aurangzeb was trying very hard to defeat Sambhaji Maharaj. He had placed uh, Mukar, Mukarrab Khan, Mukarrab Khan है in charge of Kolhapur province. तो उन्होंने uh, मुकर्रब खान नाम का एक इंचार्ज था कोल्हापुर प्रोविंस में प्रोवाइड किया था। कोल्हापुर जो उनकी आ, मतलब उस स्थान पर उन्होंने उस को रखा हुआ था, इंचार्ज बनाया हुआ था। तो Mukarrab Khan learn that Sambhaji Maharaj was at Sangameshwar in Konkan. He raided the place and captured Sambhaji Maharaj. तो औरंगजेब ने क्या किया था कि संभाजी महाराज को हराने के लिए कोल्हापुर में मुकर्रब खान को इंचार्ज रखा हुआ था। तो मुकर्रब खान ने देखा कि संभाजी महाराज संगमेश्वर में ही कोंकण में, तो ही raided the place and capture Sambhaji Maharaj. वो वहाँ पर जाकर उसने संभाजी महाराज को पकड़ लिया। When Sambhaji Maharaj was taken to emperor he faced him fearlessly. जब संभाजी महाराज ने औरंगजेब का सामना किया तो बिल्कुल फेयरलेस थे, वो बिल्कुल भी डरे नहीं थे। By the emperor's order he was brutally put to death on eleventh March sixteen eighty nine. तो बहुत क्रूरता पूर्वक एम्परर ने uh, उनका uh, मतलब मारा। And this This Maratha Chhatrapati did not compromise his self respect and faced his death nobly and bravely. तो संभाजी महाराज ने अपनी डेथ को भी बहुत नोबली और ब्रेवली फेस किया। The Maratha took inspiration from his sacrifice and intensified their fight against the Mughals. तो संभाजी महाराज ने जो मुगल एम्परर ने क्रूरतापूर्वक उन्हें जिस तरह से उन्हें मृत्यु दी तो उसके बारे में वह उन्होंने ब्रेवली उस जो डेथ थी उसको स्वीकारा क्योंकि वह एक बहुत ही शूरवीर योद्धा थे। Now Chhatrapati Rajaram Maharaj आए। Rajaram Maharaj was the second son of Shivaji Maharaj. अब राजाराम महाराज जो थे छत्रपति शिवाजी महाराज के दूसरे पुत्र थे। He was born on twenty fourth February sixteen seventy on Raigad और उनका जन्म 1670 में ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को हुआ था। कहाँ पर? रायगढ़ में। He became Chhatrapati after the death of Sambhaji Maharaj. Sambhaji Maharaj के बाद वह छत्रपति बने। Now Aurangzeb thought that his dream of winning the Maratha kingdom would be realized. He sent Zulfikar Khan to put Raigad under siege. अब ऐसे में जब औरंगजेब को लगा अब मेरा सपना सच होगा तो उसने क्या किया कि जुल्फिकार खान जो था उसे रायगढ़ किले को घेरने के लिए भेजा। That time Rajaram Maharaj and his wife Maharani Tarabai and Sambhaji Maharaja's wife Maharani Yesubai and his son Shahu were on Raigad. ऐसे समय में राजाराम महाराज, उनकी वाइफ ताराबाई, संभाजी महाराज की वाइफ महारानी येसुबाई और उनका पुत्र शाहू महाराज, ये सब रायगढ़ में थे। It was risky for all members of the royal family to stay at one place. तो ऐसे समय में जब औरंगजेब आक्रमण करने वाला था तो ऐसे समय में उन लोगों को उस जगह पर रहना सेफ नहीं था। Maharani Yesubai tackled this unprecedented calamity very bravely, resolving that she would not surrender to the Mughals under any condition. She took many important political decisions on Raigad. It was decided that Rajaram Maharaj should escape from Raigad and if necessary go to a far off place like Jinji. तो ऐसे समय में महारानी येसुबाई ने बहुत अच्छी तरह से इस मामले को टैकल किया। उन्होंने महाराजा को जिंजी की तरफ जाने का आदेश किया, far off place like Gingee की जैसे बहुत दूर जो प्लेस है जिंजी उस तरफ जाने का आदेश दिया, क्योंकि राजा राम महाराज के लिए वहाँ पर रहना सेफ़ नहीं था और किसी तरह छत्रपति को वहाँ से वहाँ पर सेफ रखना बहुत ज़रूरी था। It was decided that the fight to defend Raigad would continue under the leadership of Maharani Yesubai. ऐसे समय में महारानी येसुबाई ने निर्णय लिया कि जो भी यहाँ पे फाइट होगी वह उनके अंडर में, महारानी येसुबाई के अंडर से में चलेगी। Maharani Yesubai chose to make Rajaram Maharaj and not her own son the Chhatrapati. तो यहाँ पर देखने लायक यह है या कि महारानी येसुबाई ने जो निर्णय लिया कि अपने बेटे को ना बचाते हुए उसे अपने ही पास रखा, बट छत्रपति को वहाँ से सेफ जगह पर भेजा। Her decision is shining example of her love for Swaraj and her extreme selflessness. तो यहाँ पर उनका स्वराज के प्रति प्रेम और एक्सट्रीम सेल्फलेस सेल्फलेसनेस मतलब वो बिल्कुल निस्वार्थ थी, उनने उनके अंदर किसी भी स्वार्थ की भावना किसी तरह की भी नहीं थी, हमें दिखाता है। She kept the Maratha Chhatrapati secure without regard for her own life और that of her son. तो ऐसे समय में उन्होंने अपने और अपने बेटे की परवाह न करते हुए छत्रपति को सुरक्षित किया। सो, इस तरह से हम हमने देखा कि किस तरह से उन्होंने इस तरह का फैसला लिया है कि खुद को वहीं पर रखा लेकिन छत्रपति को सेफ भेजा। अब यहाँ पर हम देखेंगे Rajaram Maharaj leaves for Gingee. On fifth April 1689 Rajaram Maharaj escaped from the besieged Raigad with a few of his associates. He decided to go south to Gingee और वो वहाँ कहाँ जाते हैं? जिंजी के लिए निकल जाते हैं। The Gingee fort was invincible. It was not an easy task for the Mughals to capture this fort. Raja Ram Maharaj took his faithful sardars like Prahlad Nir Niraji, Khandoballal, Rupaji Bhosle and manage to reach Gingee. और इस तरह से कुछ सरदारों के साथ, फेथफुल सरदारों के साथ वह जिंजी की तरफ जाते हैं। तो यहाँ पर हम अपना फर्स्ट जो वीडियो है इस लेसन का यहीं पे रोकते हैं और सेकंड वीडियो में हम रिमेनिंग लेसन और क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे।